हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल the AVZ academy में। प्यारे बच्चों, अगर आप एनआईओएस ओपन बोर्ड के 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स हैं, सब्जेक्ट लिया है data entry operation, जिसका पेपर कोड है 336। एग्ज़ाम देने वाले हैं एनआईओएस ओपन बोर्ड से अप्रैल सन 2024 के अंदर। तो प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए data entry operation का सॉल्व असाइनमेंट लेकर आया हूं, जिसे देखकर आप अपना असाइनमेंट कंप्लीट कर पाएंगे। अभी आपको मैं आपका क्वेश्चन पेपर दिखाता हूं। ये क्वेश्चन पेपर है और उसके बाद मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाऊंगा इसके आंसर। आज की वीडियो के अंदर आप लोगों को 1 से लेकर 6 तक के सभी क्वेश्चंस के आंसर प्रोवाइड करवा दूंगा, जिससे कि आप सभी स्टूडेंट्स अपना असाइनमेंट अच्छे से बना पाएँ और आप सभी स्टूडेंट्स को अच्छे मार्क्स भी मिल जाएं। प्यारे बच्चों, पहले आप ये सारा क्वेश्चन पेपर देख लें और उसके बाद मैं आप लोगों को इसका आंसर प्रोवाइड करवाता हूँ। ये देखिए, ये न्यू क्वेश्चन पेपर है अप्रैल सन 2024 में एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट्स के लिए। क्लास है आप लोगों की 12th और सब्जेक्ट है आप लोगों का data entry operation. मीडियम आप लोगों का हिंदी रहने वाला है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए मैंने वीडियो बना दी है, लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अब आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर दिखा देता हूं और 1 से लेकर 6 तक के सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देख पाएंगे सब्जेक्ट है आप लोगों का data entry operation, paper code है 336, क्लास है आप लोगों की 12th और सेशन है आप लोगों का सन 2023 से 24 का। फुल सॉल्व असाइनमेंट मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूँ। ये देखिए, ये रहा क्वेश्चन आप लोगों के सामने, उतार लीजिए। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और अगर आप इस वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वीडियो डाउनलोड भी कर लें। प्यारे बच्चों, ये जो आप लोगों को पिक्चर दिखाई दे रही है, इस पिक्चर को आप बना भी सकते हैं अगर आप लोगों की पेंटिंग अच्छी है तो, अदरवाइज़ आप इसका प्रिंट आउट निकलवा कर इसको पेस्ट कर दें। प्यारे बच्चों, जब आप असाइनमेंट के अंदर पिक्चर का यूज़ करते हैं तो चेकर आप लोगों को अच्छे मार्क्स देता है, क्योंकि उससे आप लोगों का जो असाइनमेंट है बहुत अच्छा दिखता है, अट्रैक्टिव दिखता है और आप लोगों को बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाते हैं। उतार लीजिए। सभी क्वेश्चंस का आंसर हमने बहुत अच्छे से सॉल्व किया है ताकि आप लोगों के एक भी मार्क्स ना कटें। वैसे मैंने और भी यूट्यूबर्स की जो है वीडियो देखी है जिन्होंने असाइनमेंट सॉल्व किए हैं, उनके लगभग सभी के आंसर जो हैं वो गलत हैं और मुझे ये समझ में नहीं आता कि ऐसे यूट्यूबर्स जो हैं कुछ व्यूज़ के चक्कर में फेक आंसर क्यों बच्चों को प्रोवाइड करवाते हैं। उनको सोचना चाहिए कि बच्चों का फ्यूचर जो है वो डिपेंड करता है उस पर, और अगर बच्चों को असाइनमेंट में कम मार्क्स मिलेंगे तो उनकी परसेंटेज ख़राब हो जाएगी, जिससे कि उनका पूरा करियर डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो आप जो है वो फेक आंसर ना उतारें, आप अच्छे से सही आंसर उतारें। आंसर को उतारते समय आंसर को आप खुद भी पढ़ें और अगर आपको लगता है कि आंसर गलत है तो उस आंसर को आप अपना असाइनमेंट में ना नोट डाउन करें, ठीक है। आप लोगों के लिए जो मैं आपको आंसर प्रोवाइड करवा रहा हूँ हमारे एक्सपर्ट टीचर द्वारा बनाए गए हैं और मैंने खुद भी इसे बहुत अच्छे से चेक किया है। ये देखिए, ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव, आप उतार लें अच्छे से। और प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को अपना असाइनमेंट हैंडराइटिंग के अंदर हमसे बनवाना है तो और जो है आप लोगों को अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं तो आप हमसे अपना हैंड रिटन असाइनमेंट भी बनवा सकते हैं। बस आप लोगों को मुझे मैसेज करना है मेरे व्हाट्सएप नंबर पर जो है seven six seven eight six nine six one four two. और ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स, आप उतार लें। और प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों को data entry operation या फिर किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए, एग्ज़ाम नोट्स चाहिए ताकि आप उन्हें पढ़कर अच्छे नंबरों से पास हो सके, तो उसके लिए भी आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर ये जो पाई चार्ट बनाने के लिए कहा गया था, चार्ट तैयार करने के लिए कहा गया था, तो इसे आप अच्छे से ज़रूर बनाएं या फिर आप इसका प्रिंट आउट निकलवा कर अपने असाइनमेंट में पेस्ट कर दें। ये कंपलसरी है और जो है आप बहुत अच्छे से इसको बनाएं और असाइनमेंट के अंदर किसी भी तरह की कोई भी कटिंग ना करें। प्यारे बच्चों, एक अच्छा असाइनमेंट कैसे बनाना चाहिए उस पर मैंने एक विस्तार से वीडियो बना दी है, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप उस वीडियो को असाइनमेंट बनाने से पहले ज़रूर देख लें। Thank you for watching my video.